हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं RASOI VIBHAKI। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार, सेहत से भरपूर रेसिपी, जिसे आप घर पर बहुत कम खर्च में और बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं और इसे आप दो से तीन महीने स्टोर करके पी सकते हैं। इसे पीने से आपके कमजोरी, थकान सिर्फ एक चम्मच पीने से दूर हो जाएँगे और आपके आंखों के चश्मे हट जाएंगे। तो आइए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे दो चम्मच सौंफ लिया है, 100 ग्राम काजू, 100 ग्राम आलमंड्स और 100 ग्राम मखाने। सबकी क्वांटिटी बराबर में लेना है। तो सारी चीज़ें तैयार हैं, तो चलते हैं गैस की तरफ। तो जितने हमने dryfruits लिया है सबको इस पैन में डाल देंगे और साथ ही गैस को ऑन कर देंगे। अब इन्हें मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट के लिए इसमें अच्छे से भून लेना है ताकि ड्राई फ्रूट से मॉइस्चर खत्म हो जाए। यहाँ पे आप इसे बिना भुने भी इसका पाउडर बनाकर पी सकते हैं, पर ये लंबे समय के लिए नहीं टिकेगा। सिर्फ पंद्रह से बीस दिन तक ही आप इसे बनाकर पी सकते हैं। अगर आप इसे इस तरीके से भूनकर बनाएंगे तो आप इसे दो से तीन महीने स्टोर करके आराम से पी सकते हैं। तो यहाँ पे सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट भूनकर तैयार हो गए हैं। तो अब इसी के साथ हम गैस को बंद कर देंगे और इन्हें अच्छे से ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इन्हें हमने इस बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो बिल्कुल इसी तरीके से इनको अच्छे से भून लेना है। तो इन्हें ग्राइंड करने के लिए हमने यहाँ पे मिक्सी का जार लिया है, तो इन्हें हम डाल देंगे इसमें और साथ ही इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच सौंफ। सौंफ से इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा, साथ ही डाइजेशन के लिए बहुत ही परफेक्ट है। अब इसमें एक छोटी चम्मच काली मिर्च ऐड करेंगे। काली मिर्च के फायदे अनेक हैं, आपको सर्दी, जुकाम, खांसी से बचाएगा और ये इम्यूनिटी को बढ़ाता है। अब इनको बारीक महीन पीसकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम फाइन पाउडर तैयार हो गया है। तो बिल्कुल इसी तरीके से इनका फाइन पाउडर तैयार कर लेना है। तो अब इन्हें हम इस बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। ये रेसिपी एक है पर इसके फायदे अनेक हैं। इसे अगर आप हर रोज़ पीते हैं तो आपको कभी भी हॉस्पिटल का सामना नहीं करना पड़ेगा और इसे आप घर पर बहुत सस्ते में साफ सुथरे तरीके से बनाकर तैयार कर सकते हैं। यही आप बाजार से जाएंगे लेने तो उसमें बहुत सारे मिलावटें होंगी और बहुत महंगे दामों में मिलेंगे। तो यहाँ पे हमने बॉईल किया हुआ हल्का सा गुनगुना दूध लिया है, तो इसमें हम थोड़ा सा गुड़ डालेंगे और अपना तैयार किया हुआ पाउडर डालेंगे। तो मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ कि इसे पीना कैसे है। तो अब इस दूध में हम एक चम्मच अपना तैयार किया हुआ पाउडर डालेंगे और इन्हें इसमें अच्छे से मिक्स कर देना है। तो पीने से 10 मिनट पहले इस पाउडर को दूध में घोलकर रख देना है। ध्यान रहे दूध हल्का गुनगुना हो।
तो चलिए मैंने ये प्रोसेस आपको बता दिया, तो इसे साइड में रखेंगे। अब इन्हें कोई एयर टाइट कंटेनर में भर कर रख देना है और जब भी निकाले चम्मच के सहायता से निकाले। बड़ों को एक चम्मच और 10 से 15 साल के बच्चों के लिए आधा चम्मच। आप इसे सुबह और रात में दोनों टाइम या फिर एक टाइम भी पी सकते हैं। इसमें हमने मीठा का इस्तेमाल नहीं किया है। आप चाहे तो dryfruits के साथ ही 100 ग्राम मिश्री डालकर पी सकती हैं या फिर दूध में गुड़ और ये पाउडर डालकर पी सकती हैं। Thank you.